क्या आप होंडा कंपनी की कोई भी बाइक खरीदना चाहते हो या फिर कोई भी स्कूटर खरीदना चाहते हो तो यह सबसे सही समय है, क्योंकि इंडिया में फेस्टिव सीजन स्टार्ट हो गया है और इसी फेस्टिव सीजन के ड्यूरेशन में होंडा कंपनी अपने स्कूटर पर और अपनी बाइक्स पर हैवी डिस्काउंट दे रही है और काफ़ी अच्छे ऑफर्स भी दे रही है, जिसकी वजह से कस्टमर को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। कंपनी के साथ साथ होंडा के डीलर्स भी, यानी कि जिनके शोरूम हैं, तो शोरूम वाले भी काफ़ी अच्छे अच्छे ऑफर्स दे रहे हैं। फ्लैट डिस्काउंट भी मिल रहा है। यदि आप फाइनेंस पर लेना चाहते हैं तो आपको फाइनेंस पर भी आपको एडिशनल ऑफर मिल रहे हैं। इन सभी ऑफर्स को जानने के साथ साथ ये भी जानेंगे कि ये ऑफर्स जो हैं कब तक वैलिड रहेंगे। तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। तो सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो technical S H T YouTube channel को Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए। मैं आपको बाइक स्कूटर खरीदने से रिलेटेड पर्सनल सजेशन भी दूंगा, जिसकी सहायता से आप इनको हैवी डिस्काउंट पे बेस्ट ऑफर के साथ में खरीद पाओगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष हाजिर हूं सभी के सामने एक बार फिर से। ये देखिए गाइस, फेस्टिव सीजन स्टार्ट हो गया है, इस वजह से शोरूम के बाहर भी आपको गाड़ियां देखने को मिलेंगी। आइए चलते हैं होंडा शोरूम के अंदर और देखते हैं कंपनी अपनी किस बाइक पर कितना डिस्काउंट दे रही है, किस स्कूटर पर कौन सा ऑफर दे रही है। यहाँ पर होंडा कंपनी की सभी पॉपुलर बाइक लगी हुई है। S P एक सौ पच्चीस, Honda Shine, Honda Livo, Honda C D Dream Deluxe. Honda C D Dream Deluxe पर आपको अप टू एक हजार रुपए तक का डिस्काउंट मिलेगा। होंडा लिवो पर आपको अप टू पंद्रह सौ रुपए तक का डिस्काउंट मिलेगा। होंडा साइन पर आपको अप टू टू थाउजेंड यानी कि दो हजार रुपए तक का डिस्काउंट मिलेगा और होंडा एस पी एक सौ पच्चीस पर आपको अप टू थ्री थाउजेंड रुपए तक का डिस्काउंट मिलेगा। होंडा सी डी ड्रीम डीलक्स आपको ऑन रोड लगभग नाइन्टी थाउजेंड रुपए के आसपास मिलेगी। होंडा लिवो आपको ऑन रोड लगभग एक लाख रुपए के आसपास मिलेगी। होंडा साइन आपको ऑन रोड लगभग एक लाख तीन हजार रुपए के आसपास मिलेगी। होंडा एस पी एक सौ पच्चीस आपको ऑन रोड लगभग एक लाख सात हजार रुपए के आसपास मिलेगी। होंडा यूनिकॉर्न आपको ऑन रोड लगभग एक लाख सत्ताईस हजार रुपए के आसपास मिलेगी। होंडा x blade आपको ऑन रोड लगभग एक लाख अड़तालीस हजार रुपए के आसपास मिलेगी। होंडा हॉर्नेट टू पॉइंट जीरो आपको ऑन रोड लगभग एक लाख अड़सठ हजार रुपए के आसपास मिलेगी। जो मैंने अभी आपको डिस्काउंट बताया है, जो प्राइस मैंने आपको बताई है, वो जरूरी नहीं है हर जगह सेम हो। प्लस माइनस दो तीन हजार रुपए आप मान सकते हो। हर स्टेट के, हर डिस्ट्रिक्ट के और हर शोरूम के अलग ऑफर हो सकते हैं, अलग डिस्काउंट हो सकते हैं और अलग प्राइस हो सकती है। तो इस वजह से आप इन सब का एक रफ आइडिया ही माने। लिवो में दो वेरिएंट आते हैं, डिस्क वेरिएंट और ड्रम वेरिएंट। साइन में भी दो वेरिएंट आते हैं, डिस्क वेरिएंट और ड्रम वेरिएंट। और एस पी एक सौ पच्चीस में भी दो वेरिएंट आते हैं, डिस्क वेरिएंट और ड्रम वेरिएंट। x blade में भी दो वेरिएंट आते हैं, सिंगल डिस्क और डुअल डिस्क। यदि आप इन सभी बाइक्स के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो इनकी रिव्यू वाली वीडियोस ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल हैं। और यदि आप जिस सेगमेंट की कोई भी बाइक ले रहे हो उस सेगमेंट में यदि आप उनका मैसिव कंपैरिजन देखना चाहते हो तो वो वीडियोस भी ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल हैं।
सभी वीडियोस के लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये तो मैंने आपको कैश डिस्काउंट बता दिया। यदि आप इन बाइक को फाइनेंस पर भी लेना चाहते हो तो उनके भी अलग अलग ऑफर हैं। यदि आप इन बाइक्स को ईएमआई पर लेते हो तो आपको बहुत ही कम देने का ईएमआई ऑफर मिल रहा है। फर्स्ट ईएमआई पे करने पर भी आपको कुछ एडिशनल ऑफर मिल रहे हैं। ये फाइनेंस वाले जितने भी ऑफर हैं वो फिक्स नहीं है, आपके सिविल स्कोर पर डिपेंड करते हैं। आइए गाइस अब बात करते हैं होंडा एक्टिवा की। स्कूटर सेगमेंट में केवल होंडा की ही नहीं बल्कि सभी कंपनियों में काफी ज्यादा पॉपुलर है एक्टिवा। हाल ही में कंपनी ने इसमें एक नया वेरिएंट लॉन्च किया है प्रीमियम एडिशन के नाम से। वैसे प्रेजेंट टाइम में चल रही है एक्टिवा 6G। इस स्कूटर में आपको बहुत सारे वेरिएंट्स मिल जाएंगे जिनमें आपको अलग अलग ऑफर देखने को मिलेंगे। 110 सीसी के सेगमेंट में होंडा एक्टिवा में तीन वेरिएंट आते हैं। पहला वेरिएंट है Honda Activa 6G standard variant, दूसरा वेरिएंट है Honda Activa 6G deluxe variant और तीसरा वेरिएंट है जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है Honda Activa premium edition deluxe variant. Standard variant आपको ऑन रोड लगभग पड़ेगा 96,000 का, डीलक्स वेरिएंट आपको ऑन रोड लगभग पड़ेगा 98,000 का और प्रीमियम एडिशन आपको ऑन रोड लगभग पड़ेगा 99,000 का। और इनकी ऑन रोड प्राइस पर आपको लगभग इक्कीस सौ रुपए का डिस्काउंट मिलेगा। ये मैंने जो अभी आपको बताया वो एकदम फ्लैट डिस्काउंट है। यदि आप इस स्कूटर को फाइनेंस पर लेते हो तो आपको कुछ एडिशनल ऑफर भी मिलेंगे, जैसे कि बहुत ही कम डाउन पेमेंट पर आप स्कूटर को ले जा सकते हो, ईएमआई आपको बहुत कम देनी पड़ेगी और भी बहुत सारे एडिशनल ऑफर्स। फाइनेंस वाले जितने भी ऑफर्स हैं वो आपके सिविल स्कोर पर डिपेंड करते हैं। यदि आप एक्टिवा 6G के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो इसकी रिव्यू वाली वीडियोस ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल हैं। उन वीडियोस का लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आइए अब बात करते हैं होंडा एक्टिवा 125 की। इसमें भी आपको तीन वेरिएंट मिलते हैं। इसका फर्स्ट वेरिएंट है ड्रम वेरिएंट, इसका सेकंड वेरिएंट है एलॉय वेरिएंट और इसका थर्ड वेरिएंट है disc with alloy variant. Drum variant में यह स्कूटर आपको ऑन रोड लगभग एक लाख रुपए के आसपास मिलेगा। एलॉय वेरिएंट में यह स्कूटर आपको ऑन रोड लगभग एक लाख चार हजार रुपए के आसपास मिलेगा और third variant alloy with disc variant के साथ में ऑन रोड लगभग ये आपको एक लाख नौ हजार रुपए के आसपास मिलेगा। फ्लैट डिस्काउंट आपको यहाँ पर भी इक्कीस सौ रुपए का ही मिलता है। यह बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि हर शोरूम पर आपको सेम ऑफर देखने को मिले या फिर हर स्टेट में आपको सेम ऑफर मिले। यदि आप एक्टिवा 125 के बारे में भी डिटेल में जानना चाहते हैं तो वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है। उन वीडियोस का लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। डियो में भी आपको दो वेरिएंट मिलते हैं, स्टैंडर्ड वेरिएंट और डीलक्स वेरिएंट। स्टैंडर्ड वेरिएंट आपको ऑन रोड लगभग पड़ेगा 94,000 का और डीलक्स वेरिएंट आपको ऑन रोड लगभग पड़ेगा 97,000 रुपए का और इंस्टेंट डिस्काउंट आपको वही सेम मिलेगा अप टू 2100 का। अब मैं ये उम्मीद करता हूं आपने अपने बजट और अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने लिए एक बेस्ट बाइक या फिर बेस्ट स्कूटर सेलेक्ट कर लिया होगा। जो भी व्हीकल आपने सेलेक्ट किया है प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं। इन सभी बाइक्स के सभी स्कूटर के डेडिकेटेड रिव्यू और मैसिव कंपैरिजन ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल हैं। आइए अब मैं आपको अपना पर्सनल सजेशन देता हूं कि आप इस फेस्ट सीजन में अपने लिए कैसे हैवी डिस्काउंट पे बाइक या फिर स्कूटर को खरीद सकते हो। जब भी आप किसी भी शोरूम पर जाएं तो वहां जाकर पूछें कि कंपनी की तरफ से क्या डिस्काउंट, क्या ऑफर चल रहा है। उसके बाद में आप ये जरूर पूछें कि शोरूम की तरफ से आपको क्या एडिशनल ऑफर मिल रही है और उसके बाद में आप फाइनेंस पर भी जरूर एक बार चेक कराएं कि आपका सिविल स्कोर क्या है और आपको क्या एडिशनल ऑफर मिल रही हैं। सब कुछ सिलेक्ट करने के बाद जो भी बाइक या फिर स्कूटर आप सिलेक्ट करें उसको जाकर एक बार अच्छे से चेक जरूर कर लें, उसके बाद में ही आप बिलिंग कराएं। यदि आप होंडा कंपनी के अलावा किसी और कंपनी की बाइक या फिर स्कूटर लेना चाहते हैं तो यह समय काफ़ी अच्छा है। हीरो कंपनी भी, बजाज कंपनी भी और टीवीएस कंपनी भी अपनी बाइक और स्कूटर पर काफ़ी अच्छे ऑफर्स दे रही हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि यह वीडियोस भी बहुत ही जल्द चैनल पर आने वाली हैं। और यदि आप इसी वीडियो को काफ़ी लेट देख रहे हो तो ये वीडियोस ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल होंगी। इन वीडियोस का भी लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब मैं आपको बताता हूं कि ये ऑफर कब तक वैलिड रहेंगे। जैसा कि आपको पता ही है, ये अक्टूबर जो है पूरा फेस्टिवल से भरा हुआ है, तो ये सभी ऑफर जो हैं वो इकतीस अक्टूबर तक वैलिड हैं। और यदि आप इकतीस अक्टूबर के बाद कोई बाइक खरीदना चाहते हो या फिर स्कूटर खरीदना चाहते हो, तब ऑफर के बारे में जानना चाहते हो तो आप technical S H T YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आगे भी और भी आती रहेंगी।
तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल या फिर कोई भी सुझाव हो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो technical S H T YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।